हे गाइस, मैं हूं Aksh, welcome back to my channel. तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपको एक फॉर्मूला बताने वाला हूं एडिटिंग को लेके। इस फॉर्मूले को यूज़ करके आपकी एडिटिंग बहुत फास्ट हो जाएगी। बहुत फास्ट में क्या होता है, नॉर्मली जब हम Mouse से कोई काम कर रहे होते हैं और फिर हम एक एक चीज़ को सिलेक्ट करके करते हैं, तो उससे कंपैरेटिवली अगर आप कीबोर्ड पे शॉर्टकट की से काम करते हो तो उससे अपने आप ही आपका काम फास्ट हो जाता है। तो इस जो फॉर्मूला है इसमें मैं आपको एक तकनीक है जिससे आपको Mouse को यूज़ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको डायरेक्ट कीबोर्ड से ही आप एडिटिंग कर लोगे। तो वो एडिटिंग कौन सी करनी है, क्योंकि एडिटिंग में भी अलग अलग स्टेज होती है। एक आपकी बिल्कुल इनिशियल स्टेज होती है जिसमें आपका रो डेटा आप लेके आते हो, उसको आप फाइनल करते हो, आपका बेस्ट उसमें से आप निकालते हो, तो वो वाला काम आप विदाउट यूजिंग Mouse आप कर सकते हो। तो उसमें क्या करना है, सबसे पहले आपको रो डेटा मान लो आपके पास एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे का है, उसमें से आपको आपका 10, 15, 20 मिनट का आपको निकालना है। जो अनवांटेड चीज़ें हैं वो आपको डिलीट करनी है। तो वो कैसे करना है, ओनली बाय यूजिंग अपना कीबोर्ड। तो वो हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए कंप्यूटर स्क्रीन पे चलते हैं और देखते हैं कैसे ये करना है। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो गाइज़ ये है हमारा Adobe Premiere Pro का इंटरफेस और इसमें सबसे पहले जब हम एडिट करते हैं तो यहाँ पे प्रोजेक्ट पैनल में यहाँ पे हम इंपोर्ट करते हैं और उसको एक एक ये जैसे हमें कोई भी फुटेज हमें चेक करनी है कि इस फुटेज में हमारे पास क्या है, हम सिंपली यहाँ पे ड्रैग करके देख सकते हैं। आपको कुछ भी क्लिक करने की जरूरत नहीं, जिस भी फुटेज पे आप जाओगे तो वहाँ पे आप ड्रैग करके देख सकते हो। लेकिन इससे पूरा आइडिया हमें नहीं हो पाता, कई बार हम कोई डिटेल में अगर हमें कुछ देखना है तो वो यहाँ पर हमें क्लियर नहीं होता, बट थोड़ा सा रफली आइडिया हो जाता है। अगर आपको पूरा क्लियर देखना है तो उसके लिए आप सिंपली किसी भी फाइल पे आप डबल क्लिक करोगे तो यहाँ पे सोर्स पैनल में आपके सामने ओपन हो जाती है और उसके बाद आप यहाँ पे आई, जो आपका स्टार्टिंग पॉइंट आपको रखना है वीडियो का, जो भी आपको चाहिए उसमें आई प्रेस करोगे और उसके बाद एंड पॉइंट पे ओ प्रेस करोगे और आपका यहाँ पे जो भी आपने टाइमलाइन में इंपोर्ट करना है उतना ही एरिया यहाँ पे इंपोर्ट हो जाता है। तो ये उनके लिए होता है जो आपको बहुत फास्ट काम करना है और पूरा का पूरा डेटा आपको चेक नहीं करना, आप जितना आपको ठीक लगा वो आपने रख लिया। लेकिन अगर आपके पास मान लो एक घंटे दो घंटे का डेटा है और आप चाहते हो कि उसमें से कुछ क्रीम डाटा आपको निकालना है 10 मिनट 20 मिनट का, तो उसके लिए आपको करना क्या होता है, आप यहाँ पे जो भी पूरी हमारी फुटेज है उनको कंट्रोल ए करके हम सिलेक्ट करते हैं, उनको इंपोर्ट हम टाइमलाइन में कर लेते हैं। जैसे मैं आपको करके दिखा देता हूँ, मान लो यहाँ पे मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ, ये मैंने पहले भी कुछ निकाल रखी है फुटेज आपको दिखाने के लिए, और उसके बाद फिर हम इनको प्ले करके देखते हैं। ये मैंने कुछ ही फुटेज ली थी आपको चेक कराने के लिए, और अभी मैं आपको एक ऐसा सिंपल ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे कि आप विदाउट यूजिंग Mouse, आपको Mouse भी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप सिर्फ कीबोर्ड से ही आप इसमें से जो आपका जो आपको डेटा नहीं चाहिए, जो आपको निकालना है वो आप डिलीट कर सकते हो, और जो आपको एक घंटे में से 10 मिनट या 5 मिनट का जितना आपको चाहिए जो क्रीम डाटा है वो आप यहाँ पे रख सकते हो। तो उसके लिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले मैं स्टार्टिंग से ही शुरू करता हूँ, आपको स्टार्टिंग से दिखाता हूँ। तो अब इसके बाद मैं Mouse यूज़ नहीं करूँगा, आपको डायरेक्ट मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे मान लो मैं इसको प्ले करता हूँ, प्ले हमें स्पेस बार से करना है। उसके बाद जैसे हम प्ले करेंगे तो जहाँ से शुरू करना है वहाँ पे आपको कंट्रोल के प्रेस करना है। कंट्रोल के प्रेस करने से आपका यहाँ पे कट लग जाता है और इसके बाद आपका यहाँ पे जो भी आपको सिलेक्शन बनाना है, ये कंट्रोल अप एरो और डाउन एरो से आप सिलेक्शन बना सकते हो किसी भी फुटेज का। ये आप स्विच कर सकते हो control up arrow and down arrow से। तो मान लो मुझे इसको डिलीट करना है, सिंपली आपको डिलीट करना है तो आप डिलीट प्रेस करोगे, लेकिन आपको डिलीट के साथ साथ चाहिए कि आपका जो, जो जितनी भी फुटेज है वो आगे खिसक जाए डिलीट होने के साथ साथ। तो उसके लिए आपको क्या करना है, मैं अंडू करके दिखा देता हूँ आपको। तो आपको शिफ्ट प्रेस करना है और डिलीट प्रेस करना है, तो आपकी जो फुटेज है वो आगे खिसक जाएंगी। तो ये बहुत ही सिंपल तरीका है और इसको अगर आपको ये करना भी आपको मुश्किल लगता है, मान लो आपको चाहिए कि कंट्रोल के प्रेस करना फिर शिफ्ट डिलीट करना, ये आपको थोड़ा सा लगता है कि ये टाइम टेकिंग है, तो इसका भी एक और शॉर्टकट आप खुद से बना सकते हो। उसके लिए आपको एडिट में जाना है, कीबोर्ड शॉर्टकट्स में जाना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है ऐड एडिट। ऐड एडिट यहाँ पे कंट्रोल के इसका शॉर्टकट की है। तो यहाँ पे हम सिंपल कोई भी जो आपके हाथ के पास है, तो यहाँ पे इसको मैं एस यहाँ पे मैं असाइन करता हूँ क्योंकि एस बिल्कुल ही लेफ्ट हैंड के पास पड़ता है, तो मैंने यहाँ पे एस किया। और इसके बाद जो शिफ्ट डिलीट हमने किया था उसका होता है रिपल डिलीट। तो रिपल डिलीट में यहाँ पे शिफ्ट डिलीट है, तो यहाँ पे मैं एस और यहाँ पे मान लो डी मैंने प्रेस किया तो यहाँ पे इसका असाइन डी हो गया। यहाँ पे अगर आपका यहाँ पे असाइन नहीं कर रहा तो आपको यहाँ पे इसको सिलेक्ट करना होता है, सिलेक्ट करने के बाद फिर डी करना है। अगर आप ये बिना सिलेक्ट किए करोगे तो आपका यहाँ पे प्रेस नहीं होगा, आपको यहाँ पे सिलेक्ट करके फिर आपको प्रेस करना है। और यहाँ पे मैं इसको ओके प्रेस कर देता हूँ। अब आप देखना ये सिंपल सी ट्रिक से आप कितना फास्ट एडिट कर सकते हो। मान लो अब मैंने Mouse को बिल्कुल साइड कर दिया है और मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे स्पेस बार से इसको प्ले करते हैं और आपको मान लो इसके बाद का शॉट नहीं चाहिए, आपको यहाँ पे एस प्रेस किया और फिर आगे चलना है। और आपको मान लो ये पूरा इसके बाद नहीं चाहिए तो आपको कंट्रोल एरो या वैसे भी खुद से सिलेक्ट करेगा ये आसपास की फुटेज, आपको control upper arrow down arrow करना है और यहाँ पे डी को प्रेस करना है। उसके बाद आपको मान लो यहाँ से आगे कोई भी फुटेज है तो आपको यहाँ से स्टार्ट चाहिए तो आप यहाँ पे एस प्रेस करोगे और डी प्रेस करोगे। फिर हम आगे देखेंगे आगे कैसे करना है। मान लो आपको इसके बाद का नहीं चाहिए तो आपको एस प्रेस करना है और यहाँ पे डाउन एरो डी। तो ये बहुत ही सिंपल हो जाता है, आपका काफ़ी सारा काम आपका यहाँ पे बच जाता है। अगर आप मैनुअली Mouse से इसको करोगे तो आपको यहाँ पे आपको रेजर टूल सिलेक्ट करना है, फिर उसके बाद मूव टूल सिलेक्ट करना है, सिलेक्शन टूल, उसके बाद आपको उसको एडिट करना है, फिर डिलीट करना है, फिर फुटेज को आगे लेके आना है। लेकिन इसका सिंपल सा तरीका है, आपको प्ले करना है, जहाँ से आपको स्टार्ट चाहिए वहाँ पे आपको एस प्रेस करना है, जो आपको नहीं चाहिए वो डिलीट कर देना है, डिलीट का डी जो हमने रिपल डिलीट आपको बताया। तो ये बहुत ही सिंपल यहाँ पे हो जाता है। तो आप कोई भी शॉर्टकट खुद से प्रीमियर में असाइन कर सकते हो, जिसका ऑलरेडी शॉर्टकट दिया हुआ है उसको भी आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। तो ये थोड़ा सा इसमें आपको समझने में टाइम लगेगा, लेकिन एक बार आप खुद से करके देखोगे तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। बहुत ही कमाल की ट्रिक है, इससे आप किसी भी शॉर्टकट की को आप खुद से असाइन कर सकते हो और आप जो टाइमलाइन में जो एडिट करना होता है, डिलीट करना होता है, रिपल डिलीट करना होता है, वो आप बहुत फास्ट कर सकते हो।
तो गाइज फिलहाल की वीडियो में इतना ही। आई होप आपको कुछ नया सीखने को मिला, और अगर आपको ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपकी कोई क्वेश्चन, सजेशन, डाउट कुछ भी है इस वीडियो को लेके या किसी भी वीडियो को लेके तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, और चैनल को Subscribe भी करें क्योंकि मैं इस चैनल पर इस टाइप की वीडियोज़ लेके आता रहता हूँ।